हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel Sharma reasoning classes के अंदर। दोस्तों, जैसा कि आप हेडिंग पढ़ सकते हैं, सभी विद्यार्थियों के लिए बहुत बड़ी खबर, राजस्थान सरकार ने सभी भर्तियों में लागू किया नया नियम, अब क्या होगा? जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल वीडियो जो आप देख रहे हैं उसी टॉपिक के ऊपर एक वीडियो मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ। एक नया अपडेट आया है और उस अपडेट के बारे में वैसे मैं आपको बताऊं तो पहले हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन आज जो है वो थोड़ा सा उसके अंदर मॉडिफिकेशन होकर के एक अपडेट आया है। क्या अपडेट आया है, आप लोगों का जो डाउट था ना वो आज इस वीडियो में क्लियर होने वाला है, जो सभी भर्तियों को लेकर के डाउट था। जैसा कि आपको पता है कि थोड़े दिन पहले मैंने एक वीडियो डाली थी, उससे रिलेटेड ही ये वीडियो है, लेकिन इसमें जो है आज का ताज़ा अपडेट मैं आपके साथ साझा करने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो सभी लोग देखना, चाहे वो कोई भी भर्ती के फॉर्म भरे हो, ये सभी भर्तियों में लागू होने वाला नियम है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि दोस्तों आपको पता है, अभी थोड़े दिन पहले मैंने वीडियो अपलोड की थी जिसके अंदर ये बताया गया था कि आपके जो प्रमाण पत्र हैं, चाहे वो जाति प्रमाण पत्र है, चाहे वो कोई भी आपके जो सर्टिफिकेट्स हैं, वो आपके आवेदन पत्र जो होते हैं, जो आपने फार्म भरा है उसके बाद की डेट के अगर होंगे तो आपको भर्ती परीक्षा में नहीं बैठने दिया जाएगा, ऐसा कुछ था उसमें। प्लस जो बात थी वो ये थी कि भर्ती परीक्षा में आप बैठ सकते हो, बट जो आपकी जो कैटेगरी है, जो आपका जो आरक्षण है वो आपको नहीं मिलेगा। जैसे आपका ईडब्ल्यूएस है, जो भी है, वो आरक्षण आपको नहीं मिलेगा। तो उसको लेकर के काफ़ी सारे विद्यार्थियों ने कमेंट सेशन में काफ़ी सारे विद्यार्थियों ने डाउट्स जनरेट किए थे कि सर क्या पता ये इन्हीं भर्तियों में लागू हो जाए, तो सर ये कौन कौन सी भर्तियों में लागू होगा, इसका सर पूरा फंडा क्या है। तो उसको लेकर के दोस्तों अभी एक जो है ऑफिशियल अपडेट जारी हुआ है, बहुत ही तरोताजा अपडेट है, ये कोई पुराना अपडेट नहीं है। इसमें क्या कहा गया है, राजस्थान सरकार कार्मिक विभाग की तरफ से अपडेट है, ठीक है ना। ये अपडेट वैसे कल रात को आया है दोस्तों, लेकिन अब मैं आपके साथ साझा कर रहा हूँ क्योंकि पहले मैंने इस ऑथेंटिकेटिंग न्यूज़ के ऊपर वेरिफिकेशन की है कि क्या ये न्यूज़ सही है गलत है। तो ये न्यूज़ बिल्कुल हंड्रेड एंड वन परसेंट दोस्तों बिल्कुल ही सही है, ठीक है ना। तो आप लोग इस पर विश्वास कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा गया है, समस्त अति मुख्य सचिव, प्रमुख शासन सचिव, शासन सचिव, विशिष्ट शासन सचिव, समस्त विभागाध्यक्ष, संभागीय आयुक्त एवं जिला कलेक्टर सहित परिपत्र। ये परिपत्र क्या है, ध्यान से सुनिए दोस्तों। राज्य सरकार के अधीन पदों की भर्ती के लिए सेवा सभी सेवा नियमों में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग एवं आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए आरक्षण का प्रावधान किया गया है। जैसा कि आपको पता है कि इन सब के लिए क्या है दोस्तों, रिजर्वेशन है, बोले तो आरक्षण है, है ना, ये बात आपको पता है। केंद्र एवं राज्य के अधीन पदों की भर्तियों में आरक्षण का लाभ प्राप्त करने हेतु अभ्यर्थियों को संबंधित श्रेणी के प्रमाण पत्र की आवश्यकता होती है। यानी कि आपको रिजर्वेशन तभी मिलता है जब आपके पास ऑथेंटिकेटिव पेपर होते हैं, आपके पास जो है दस्तावेज होते हैं, प्रमाण पत्र होते हैं, जिसके आधार पर अभ्यर्थी श्रेणी की पात्रता का मूल्यांकन किया जाता है। यानी कोई ईडब्ल्यूएस का पात्र है तो उसके पास ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट होगा तभी तो पात्रता का आधिकारिक माना जाएगा वो, है ना। अभ्यर्थियों को उनके वर्ग में आरक्षण का लाभ प्रमाण पत्र जारी होने की दिनांक से देय होता है और अभ्यर्थी के पास सक्षम प्राधिकारी द्वारा जारी प्रमाण पत्र आवेदन भरने की अंतिम तिथि से पूर्व का होना आवश्यक है। ये लाइन पढ़ लीजिए, यानी कि आपके पास जो प्रमाण पत्र है वो आपके फॉर्म भरने से पहले का होना चाहिए। जैसे मान लो कि आज आपने फॉर्म भरा है तो आज से पहले की डेट का प्रमाण पत्र होना चाहिए। आज से बाद की डेट का अगर आपके पास प्रमाण पत्र है दोस्तों, तो आप लोगों का ऐसा नहीं है कि भर्ती में नहीं बैठने दिया जाएगा। भर्ती में आप लोग बैठोगे, लेकिन आपको जो लाभ है, आपकी जो श्रेणी का जो लाभ है वो आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा, ठीक है ना। तो इसको लेकर के इन्होंने कहा है। अब देख लीजिए, आगे भी सुनिए। अभ्यर्थियों द्वारा धारित प्रमाण पत्र आवेदन भरने की अंतिम तिथि से पूर्व का होना चाहिए ताकि भर्ती प्रक्रिया प्रारंभ होने के पश्चात आरक्षित श्रेणी का लाभ देने के संबंध में प्रमाण पत्र की तिथि के आधार पर विवाद न हो, यानी कि जो विवाद है वो ना हो। अब दोस्तों एक बात और सुन लो, अभी थोड़ा ये और देख लो यहाँ पे क्या कहा गया है। अतः सभी संबंधित को निर्देशित किया जाता है कि भर्ती हेतु अभ्यर्थी की श्रेणी के संबंध में उसकी पात्रता का मूल्यांकन आवेदन की अंतिम तिथि तक जारी प्रमाण पत्र के आधार पर किया जावे। यानी कि आपका जो आवेदन की जो तिथि है उससे पहले का जो आपका प्रमाण पत्र है उसके बेस पे ही आपको जो है अभ्यर्थी जो है वो लाभ आपको दिया जाना चाहिए आपकी श्रेणी के मुताबिक, ठीक है। तथा भर्ती विज्ञापन में इस संबंध में स्पष्ट उल्लेख किया जावे ताकि भविष्य में इस संबंध में किसी प्रकार का विवाद उत्पन्न न हो। यानी कि यहाँ पे राजस्थान सरकार ने साफ-साफ बोल दिया है कि जो आपकी जो पात्रता है उसके लिए आपके जो डॉक्यूमेंट्स है वो आपकी पहले की डेट के होने चाहिए, पहले डेट यानी कि जो आपने फार्म भरा है उससे पहले की डेट के होने चाहिए। और ये जो ऑर्डर है वो सभी के सभी विभागों को भी दे दिया है, सभी के सभी विभागों को दे दिया। अभी आप ध्यान से सुनो दोस्तों, ठीक है, ऐसे हड़बड़ी मत मचाओ, ध्यान से सुनना जो मैं आपको बताने वाला हूं। सभी के सभी विभागों को ऑर्डर दिया है कि अगर यदि आप कोई भी भर्ती जारी करते हो, इस बात को ध्यान से सुनो, कोई भी भर्ती जारी करते हो तो उसके अंदर आप लोग इस बात का उल्लेख करो उस भर्ती विज्ञापन में कि ये जो दस्तावेज है ये उस समय से पहले के होने चाहिए, आवेदन की तिथि के बाद के दस्तावेज मान्य नहीं होंगे, आपको आरक्षण नहीं मिलेगा। नौकरी मिल जाएगी बट आरक्षण आपको नहीं मिलेगा, ठीक है ना। आपके मार्क्स अच्छे हो तो आपको नौकरी मिल जाएगी। अब मेरी बात आपने अगर ध्यान से नोट की तो मैंने बोला है विभागों को यह कहा कि जो भी आप भर्ती अब निकालोगे, अब निकालोगे का मतलब क्या है, जो भविष्य काल में जो भर्तियां आने वाली है दोस्तों, समझ गए आप बात। यानी कि कई सारे विद्यार्थी जो मेरे भाई बहनों काफी टेंशन में हो रहे हैं, है ना, कि ये सर इसका मतलब तो हमारे प्रमाण पत्र पुराने हैं, हमारे प्रमाण पत्र अब बन रहे हैं, तो अब वाली भर्तियों में नहीं है ये, अब जो निकली हुई है उनमें नहीं है ये नियम, जो आगे आने वाली भर्ती है उसमें नियम लागू है। जैसे मान लो कि राजस्थान police constable की अपने बात करें तो उसमें ये लागू हो सकता है, लेकिन वहीं अपने बात करें vanrakshak vanpal की तो उसमें लागू नहीं होगा, क्योंकि vanrakshak vanpal की जो भर्ती है वो निकली हुई है ऑलरेडी, इसके फॉर्म रीओपन होने वाले हैं, ना कि ये भर्ती नए सिरे से निकलने वाली है, ठीक है ना। आई बात समझ में? तो ऐसा है ना, जो 2022 सेशन में जो भर्ती निकलेगी ना दोस्तों, जो नए सिरे से भर्ती निकली है, यानी कि जो पहले नहीं हुई है, उसके अंदर ये नियम लागू किया जाएगा। और उसके अंदर जो बोर्ड है, जो भी संबंधित बोर्ड है, चाहे वो आरपीएससी है, चाहे वो rsmssb है, चाहे वो अन्य बोर्ड है, वो अपने विज्ञापन के अंदर इस बात का उल्लेख करेगा कि आपके जो प्रमाण पत्र है वो दस्तावेज जो है आपके, वो आवेदन की तिथि के बाद के नहीं होने चाहिए, ठीक है ना। तो जिन लोगों के एग्जाम अटके हुए हैं, जैसे vanrakshak vanpal के एग्जाम अटके हुए, उनको घबराने की आवश्यकता नहीं है। आपकी भर्ती में ये नियम लागू नहीं हो रहा है। अब से जो नई भर्तियां आएगी, नई भर्तियों का मतलब है जिनका नया विज्ञापन जारी होगा, ऐसा नहीं कि पुरानी भर्तियां उनके फॉर्म रीओपन हो रहे हैं। जो नई भर्तियां आएगी उसके अंदर ये नियम लागू होने वाला है। ये है राजस्थान सरकार का नियम। आई बात समझ में दोस्तों? तो मैंने सोचा कि क्यों ना आपके साथ एक वीडियो बना करके शेयर करूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आए ये नोटिस क्या है, इसका मतलब क्या है, ताकि आप लोग ऐसे फालतू में टेंशन ना लो, ठीक है ना। तो उम्मीद करता हूं जो मैंने आपको बताने की कोशिश की है वो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर दोस्तों आ गया है और आपको लगता है कि मैं आपके लिए बिल्कुल सही और सटीक जानकारी लाता हूं समय पे, तो आप लोग वीडियो को लाइक कर दो, सभी लोगों तक इस जानकारी को शेयर कर दो। शेयर जरूर करो दोस्तों, क्योंकि सभी लोगों को पता लगना चाहिए ना कि अपडेट रियल में है क्या। बहुत सारे लोग इस अपडेट को गलत समझ रहे हैं, ठीक है ना। रियल में पता लगना चाहिए, इसके लिए आप वीडियो को शेयर कर दो। जो लोग चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लो। और गवर्नमेंट exams की तैयारी के लिए दोस्तों हमारे चैनल पे प्लेलिस्ट आप उन्हें देख सकते हो। हमारे साथ जुड़ने के लिए हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक और मेरा नंबर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप लोग वहां से हमारे साथ कांटेक्ट कर सकते हो। प्लस दोस्तों आपका कोई भी डाउट रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करो, और अगर आपका कोई डाउट नहीं है फिर भी आप कमेंट करो, एक प्यारा सा कमेंट कर दिया करो यार, ठीक है, ताकि मुझे मोटिवेशन मिलता रहे। तो दोस्तों आपके साथ बहुत ही अच्छा अपडेट मैंने साझा किया है, बहुत ही क्लियरली मैंने आपको बता दिया है कि ये अपडेट क्या है, इसका मतलब क्या है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।